नमस्कार मैं शर्वन शुकला लोबिया वर्षा तथा ग्रीश मृत में उगाई जाने वाली फसल है लोबिया की अच्छी उपजप्राप्त करने के लिए 19 सील प्रजातियों का सुद्ध बीज ही प्रियोग करना चाहिए तथा बुवाई के समय एवं छेतर की अनकूलता के अनसार प्रजातियों का चैयन करना चाहिए प्रजातियां लोबिया की कुछ प्रमुक प्रजातियां इस प्रकार हैं जैसे की अर्का गरिम, पूसा बर्साती, नरेंद्र लोभिया एक, पूसा दो फसली, पूसा रितुराज, टाइप टू, टाइप बावन उनहत्तर, यूपीसी बैयालिस्सो, रसियन ज्वाइन्ट, आईजी एफ चारसो पचास, सीयो पाँच, तथा यूपीसी बावन सतासी आदी प्रमुख हैं, खेत की तैयारी, लोभिया की खेती लगभग सभी प्रकार की भूमियों में की जा सकती है, परंत दोमट भूम तथा बलुई दोमट भूम उप्युक्त मानी जाती है, छारी भूम इसकी खेती के लिए उप्युक्त नहीं होती है, मिर्दा का पी अच् से 6.5 के बीच उचित रहता है भूम में जल निकास का उचित प्रबंद होना चाहिए खेत की पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से करने के बाद दो तीन जुताईयां देशी हल या कल्टीवेटर से करनी चाहिए तथा पाटा लगाकर खेत को भूरा तथा समतल बना ल जाए लोबिया की बुवाई के लिए बीच से 25 किलोग्राम बीच प्रते हेक्टेर लगता है बुवाई से पूर बीच को 2.5 ग्राम थिरम से 30 किलोग्राम बीच की दर से सोधित करना चाहिए इस सोधन के 5 से 6 गंटे बाद बोने से पहले बीच को लोबिया के विश्च राजयोबियम कल्चर से उपचारित बीच को 2-3 गंटे चाया में सुखा कर ही बीच की बुवाई करनी चाहिए उपचारित बीच की बुवाई सुबह 10 बजे से पहले या साम को 4 बजे के बाद करनी चाहिए बीच की बुवाई पंक्तियों में करनी चाहिए बुवाई में लाइन से लाइन की दूरी 30 से 45 सेंटीमीटर तथा पौदे से पौदे की दूरी 10 से 12 सेंटीमीटर एवं बीच की गहराई 3 से 4 सेंटीमीटर पर रखनी चाहिए लोबिया की बुवाई सीडिल के द्वारा भी की जा सकती है बुवाई के समय भूम में उचित नमी की मात्रा होन मिर्दा परिच्ण के आधार पर उर्वरकों का प्रियोग लाबदायक रहता है यदि किसी कारण वस मिर्दा परिच्ण नहों पाया हो तो 150 से 200 कुंटल सड़ी गोबर की खाद या कमपोस्ट खाद खेत तयारी के समय आखरी जुताई में मिला देना चाहिए इसके अत्रिक 15 से 20 किलोग्राम नत्रजन 20 से 25 किलोग्राम फासफोरस तथा 20 से 25 किलोग्राम पोटास तत्यो के रूप में देना चाहिए नत्रजन फासफोरस एवं पोटास की पूरी मात्रा बुवाई के समय कूनों में 20 के नीचे 2 से 3 सेंटीमीटर की गहराई पर देना चाहिए जिन भू दायग रहता है सीचाई लोबिया की फसल जल भराओ के प्रती समवेधन सील होती है तता इस फसल को अन्य फसलों की अपेच्छा कमपानी की आवसक्ता होती है दाने वाली फसल के लिए दो से तीन सीचाईयां प्रयापत होती है फूल निकलते समय तता फली बनते समय खेत में प्रयाप्तनमी होनी चाहिए खर्पतवार नियंत्रण लोबिया की अच्छी पैदावार लेने के लिए बुवाई के 20 से 25 दिन बाद एक निराईगुड़ाई करनी चाहिए निराईगुड़ाई से जड़ों का फैलाव अच्छा होता है साथी भूम में वाई संचार भी बढ़ता है जिससे उत्पादन में ब्रिद्धी होती है रासायनिक विस्से खरपतवार नियंत्रा के लिए एलाकलोर की 2 किलोग्राम मात्रा प्रती हेक्टेर की दर से 700 से 800 लीटर पानी में गोल कर बुवाई के 2 से 3 दिन के अंदर 20 जमाव से पहले भूम पर छिड़काव करना चाहिए जिससे की मौसमी घास एवं चोड़ी पत्ती वाले खरपतवारों का जमाव नहीं होता है रोग नियंत्रन लोबिया की फसल में जीवालू अंगमारी एवं लोबिया मुझे एक रोग लगता है जीवालू अंगमारी इस रोग के कारण बीज पत्र लाल रंग के होकर सिखुड जाते हैं नई पत्तियों पर सुखे धब्बे बनते हैं तथा पौधों की कलिकाएं नश्ट हो जाती है अंत में पूरा पौधा सुख जाता है इसकी रोग थाम के लिए बीज को उपचारित करके बुआई करनी चाहिए रोगी पौधों के अवसेसों को नश्ट कर देना चाहिए तथा खड़ी फसल में कापर अक्सिकलराइट की 3 किलोग्राम मात्रा 800 से 900 लीटर पानी में गोल कर 30 हेक्टेर की दर से छिड़का हो करना चाहिए लोगिया मुझैग इस रोग से ग्रशित पौधों की पत्तियां हलकी पीली हो जाती है रोग की उग्र अवस्था में पत्तियों का अकार छोटा हो जाता है और उन पर फफोले सद्रिश उभार आ जाते है रोगी फलियों के दाने सुकुर जाते हैं तथा दाने कम बनते हैं इस रोग की रोग्थाम के लिए सुद्ध एवं प्रमाडित बीच की बुवाई करनी चाहिए तथा डाइमित्वेट 30 EC एक लीटर या मिथाइल ओडिमेट ओन 25 EC की एक लीटर मात्रा 600 से 700 लीटर पानी में गोल कर प्रते हेक्टेर की दर से छिड़काव करना चाहिए कीट नियंतुन लोबिया की फसल में माहू तथा फली बेधक कीट लगते हैं माहू यह कीट पौदों की पत्तियों से रश्चूस कर पौदों को हानी पहुचाते हैं जिसके करन पत्तियां सूखने लगती हैं तथा मुर जाती हैं पौदों की ब्रिधी रोग जाती है कीट की रोग थाम के लिए डाइमित्वेट 30 EC की एक लीटर मात्रा को 700 से 800 लीटर पानी में मिला कर प्रते हेक्टेर की दर से छिड़काओ करना चाहिए दूसरा कीट है फली बेदक कीट इस कीट के लारवा फूलों एवं फलीओं में छेद कर नुकसान पहुचाते हैं फली बेदक की रोग थाम के लिए बोनो क्रोटोफास 36 EC की 600 मिली लीटर मात्रा को 700 से 800 लीटर पानी में मिला कर प्रते हेक्टेर की दर से छिड़काओ करने से इस कीट से बचा जा सकता है कटाई एवं उपज लोबिया की फलीया जब पूर्ते हपक कर तयार हो जाएं तब पौदे सहित इसकी कटाई की जाती है कटाई के बाद मडाई करके दाना अलग कर लेते हैं एक हेक्टेर से लगभग 10 से 15 कुंटल दाने की पैदावार प्राप्त होती है भंडारन से पूर्ब दानों को दूप में अच्छी तरह सुखा लेना चाहिए भंडारन के समय दानों में नमी की मात्रा 12 प्रतिसत से अधिक नहीं होनी चाहिए धन्यवाद